Hello students, welcome to MENIIT. JEE Advanced 2024 का आपका एग्जामिनेशन हो चुका है। पेपर वन के बाद बच्चों के मिक्स्ड रिएक्शन थे। कुछ बच्चों को लगा कि पेपर टफर साइड रहा है, कुछ बच्चों से जो है सुनने को मिला जिन्होंने बहुत अच्छे से तैयारी करी थी इलेवन ट्वेल्थ में कि सर कुछ क्वेश्चंस, मतलब मेजोरिटी ऑफ द क्वेश्चंस तो बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड थे और वैसे क्वेश्चंस जो है क्लास के अंदर करे हुए थे। तो चलिए समझते हैं पेपर कैसा रहा। इस वीडियो के अंदर हम जो है सॉल्यूशंस करेंगे, सारी चीजें देखेंगे। So let's start the paper. तो जेईई एडवांस आपका जो है पेपर वन ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ मई 2024 को हुआ था बच्चों, ठीक है। पहला सेक्शन, जैसा कि हम सबको मालूम है कि पहला सेक्शन जो है सिंगल करेक्ट चॉइस, कोई भी पैटर्न में चेंज नहीं हुआ था। जैसा पैटर्न 2023 के अंदर रहा था वैसा ही पैटर्न बच्चों 2024 में रहा। सेक्शन वन के अंदर जो थे यहाँ पर मैक्सिमम मार्क्स आपके 12 थे, 4 questions and all are that single correct choice questions, plus 3 जो है आपको यहाँ पर करेक्ट करने पे मिलता है। एंड then आप देख सकते हैं माइनस वन नेगेटिव मार्किंग उस क्वेश्चन के अंदर थी, तो प्लस थ्री एंड माइनस वन यहाँ था। So let's start with the first question. पहला क्वेश्चन जो था आपका, इसका मैं आपको सबसे पहले करेक्ट आंसर बता देता हूं। करेक्ट आंसर बताने के बाद हम यहां पर आगे बढ़ेंगे। A is the correct answer for this problem, A is the correct answer. ये जो क्वेश्चन था आपका इलेवेंथ क्लास से पूछा गया था, units and measurement, unit and measurement का डायरेक्ट एप्लीकेशन था बच्चों यहां पर। एंड इसके अंदर मैं आपको बता सकता हूं कि ये जो है इजी कैटेगरी का क्वेश्चन था। चलिए इसका सॉल्यूशन समझ लेते हैं, करना कैसे। Dimensionless quantity is constructed in terms of electric charge, permittivity of free space, Planck's constant and speed of light c. If the dimension dimensionless quantity is written in this form and n is a non-zero integer, then alpha, beta, gamma, delta is given by. तो आपको वैल्यूज यहां पर पूछी है। सबसे पहले मैं e की पावर अल्फा लिख लेता हूं, इक्वेशन में क्या दे रखा है, देन एप्सिलॉन नॉट की पावर बीटा, h की पावर गामा एंड c की पावर डेल्टा। ये जो है बच्चों चार्ज है, चार्ज को एम्पियर इंटू टाइम के अंदर लिखा, एप्सिलॉन नॉट। अब परमिटिविटी की आपको अगर डायमेंशन निकालनी है तो आप बहुत इजीली ऐसे कह सकते हैं sir epsilon naught is equals to Q one Q two divide by four pi F यहां पर आ गया है और आर स्क्वायर ऑलरेडी यहां पर है। तो अगर मैं यहां से डायमेंशन देखता हूं तो ये तो बच्चों ए टू टी टू हुआ है ना, charge ampere into time. Then force का हमें पता है M L T minus two and distance is L two. अगर आप चीजों को यहां पर अरेंज करेंगे तो आप देख पाएंगे ये एम माइनस वन यहां पर बन जाता है, ठीक है। एंड देन यहां पर एल थ्री हुआ, ऊपर जाके एल माइनस थ्री हो जाएगा, एम्पियर टू ऑलरेडी लिखा हुआ है यहां पर, और T to the power four हो जाता है।
सारी चीजों को यहाँ पर डायमेंशन में एप्सिलॉन नॉट के मैं डालता हूँ यहाँ पर m minus one, then L to the power minus three. Check करते हुए चलेंगे बच्चों यहाँ पर, तो यहाँ पर जो है बिल्कुल सही लिखा हुआ है, ऊपर जाके माइनस थ्री हो जाएगा, ठीक है। एंड देन इसके बाद ए टू लिखा हुआ है, T to the power four लिखा हुआ है, ये पूरा बीटा हुआ। Planck's constant, we know that E is equals to H F. Energy को अगर फ्रीक्वेंसी से डिवाइड कर दूंगा, फ्रीक्वेंसी ऊपर जाके जो है टाइम ही बनना है यहाँ पर, तो डायरेक्टली लिख सकता हूं मैं इसे M L two T minus two की जगह टी माइनस वन हो जाएगा बच्चों, ठीक है। एनर्जी का डायमेंशन उसको टाइम के डायमेंशन से जो है मल्टीप्लाई कर देना है अपने को। Gamma and C, we know that it is given as speed of light metre per second, L T minus one delta, ठीक है। ये पूरा डायमेंशन लेस होना चाहिए। अगर डायमेंशन लेस होना चाहिए तो जो इस साइड डायमेंशन है वो सबकी पावर जीरो होनी चाहिए। अगर सबकी पावर अगर जीरो है यहाँ पर, एम की पावर जीरो, एल की पावर जीरो, तो हम उसे डायमेंशन को वन कह सकते हैं ओवरऑल। तो हमने बोला इंडिविजुअल डायमेंशन सब चेक करते हैं यहाँ पर। देखो एम की पावर में आपको दिख रहा है यहाँ पर माइनस बीटा आ जाएगा, ठीक है। मैं डायरेक्टली एम की पावर्स को कलेक्ट कर रहा हूँ, माइनस बीटा। अगर आप आगे देखेंगे तो आपको जो है यहाँ पर प्लस गामा मिल जाता है, ठीक है। देन आप नेक्स्ट कोई सी भी एक चीज उठा लीजिए। हम यहाँ पर क्या करते हैं सिंप्लीफिकेशन के लिए ए उठाते हैं, ठीक है। ए की पावर आपको जो है अल्फा दिख रहा है, यहां से टू बीटा दिख रहा है, ठीक है। देन इसके बाद जो है नेक्स्ट थर्ड थिंग जो है मैं चाह रहा हूं यहाँ पर कुछ और चीज भी उठा लेते हैं। पहले फर्स्ट स्टेप क्या करता हूं यहाँ पर कि सर ये जो पावर है ये जीरो होनी पड़ेगी, तो माइनस बीटा प्लस गामा ये आपका ओवरऑल जीरो हो जाता है, तो इसको जीरो लिख के जो है इक्वेट करने की कोशिश करते हैं। Minus beta plus gamma is equals to zero, gamma is equals to beta. Step number one पे हमें ये पता चला। तो देख लो यार कहाँ कहाँ गामा और बीटा सेम दे रखे हैं, तो ये दोनों जो हैं ये ऑप्शन तो आपका गलत हो जाता है, ये ऑप्शन आपका गलत हो जाता है, यहां पर सेम दे रखे हैं, यहां पर सेम दे रखे हैं। आगे बढ़ते हैं और आगे देखते हैं कि यार ये जो है जो सेम दे रखे हैं इनके अंदर ऑप्शन सब कैसे एलिमिनेट करते हुए आप बच्चों अब इजीली आगे बढ़ सकते हो, ठीक है। एम हमारा हो चुका है। देन मैं यहां पर जो है उठाता हूं कोई नेक्स्ट चीज, इस चीज का इस्तेमाल करता हूं। यहां पर आपको देखने को मिल रहा है sir ampere alpha plus two beta, ये भी जीरो होना पड़ेगा, तो अल्फा प्लस टू बीटा अगर जीरो है तो अल्फा की वैल्यू माइनस टू बीटा के बराबर होती है। अगर अल्फा की वैल्यू आपको माइनस टू बीटा दिखाई दे रही है तो यूज कर लेते हैं। सर अल्फा वाला पहला है, ये minus two times of that होना चाहिए, तो आपको इससे पता चल जाता है कि ये ऑप्शन गलत है। ये माइनस टू टाइम्स है तो आपका ये भी मैच कर जाता है, ठीक है। सो इस तरह से आप ऑप्शन एलिमिनेट करके कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर सिर्फ अभी दो चेक करे हैं, यहाँ पर डेल्टा भी अगर आप चेक करना चाहते हैं तो उसके लिए बिल्कुल सिंपली हम क्या करेंगे, यहाँ पर जो टाइम दे रखा है इसके डायमेंशन को मैच कराने की कोशिश कर लेते हैं। हम बोलते हैं सर ये लिखा हुआ है यहाँ पर फोर बीटा, मैं सिर्फ टाइम के लिए कब कर रहा हूं, यहां पर लिखा हुआ है अल्फा। टाइम से थोड़ा सा बच्चों ये लंबा हो जाता है, तो इसे टाइम की जगह जो है लेंथ पे लाने की कोशिश करते हैं, देखते हैं लेंथ से जो है थोड़ा इजी बैठता है या नहीं बैठता। तो यहां पर मैं लेंथ के डायमेंशंस को कलेक्ट कर रहा हूं। Let me check, length का डायमेंशन जो है यहां है नहीं, यहां जो है माइनस थ्री बीटा निकल के आया, नेक्स्ट वाले में टू गामा निकल के आया और लास्ट डेल्टा निकल के आया। मुझे मालूम है कंप्लीट जीरो होना चाहिए, so minus three beta plus two gamma plus delta is equals to zero. अगर आप देख रहे हैं यहाँ पे कि सर गामा और बीटा तो बराबर हैं, अगर गामा और बीटा बराबर हैं तो मैं यहाँ पे लिख सकता हूं sir minus beta plus delta is equals to zero, delta is equals to beta. अब आपको ये भी कंडीशन पता चल गई है, चेक कर लेते हैं। वैसे तो आंसर ऑलरेडी आ चुका है, बट चेक कर लेते हैं गामा और बीटा कहां पर बराबर है। गामा और बीटा, ठीक है, sorry delta and beta, delta and beta last और सेकंड लास्ट वो इसी वाली इक्वेशन में बराबर है। तो ये एक और चेक हो गया कि ये इक्वेशन तो गलत है। सो दैट इज हाउ ये आपका आंसर, करेक्ट आंसर इसका ए ऑप्शन हो जाता है। आइए आगे बढ़ते हैं, सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। सेकंड क्वेश्चन में क्या पूछा गया था, एक अच्छा क्वेश्चन था विजुअलाइजेशन के लिए। आप जो है एम्पियर्स लूप लॉ पढ़ते हैं, जहां पर आपको ये पता होता है that closed surface integral, sorry ये लाइन इंटीग्रल है बच्चों, ध्यान होना चाहिए, B dot D L is equals to mu naught into I enclosed, ठीक है। तो अगर आपका जो है यहाँ पर मैं अगर लाइन इंटीग्रल करता हूं मैग्नेटिक फील्ड का, तो उससे मुझे mu naught into I enclose मिलता है। जरा देखते हैं इस क्वेश्चन को कैसे कर सकते हैं, थोड़ा सा थ्री डी विजुअलाइजेशन है। Infinitely long wire located on the Z axis carries a current I. ये हम देख पा रहे हैं कि सर ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है एंड ये जेड एक्सिस है। वायर जो है वो अलोंग द जेड एक्सिस रखा हुआ है, तो वायर को ड्रॉ कर लेते हैं यहाँ पर कि वायर कैसा दिखाई देगा। This will be the structure of wire. Wire के अंदर करंट बच्चों ऐसा फ्लो कर रहा है, ठीक है, and produces the magnetic field B. The magnitude of the line integral B dot dl, close नहीं है ये, along a straight line from the point minus root three a comma a comma zero. तो पहले इस पॉइंट को मार्क कर लेते हैं। सो, इस पॉइंट को अगर मैं मार्क करना चाहता हूं यहां पर, तो डायग्राम के अंदर जो है इसको मार्क करके दिखाता हूं आपको। आपको पता है ये ओरिजिन है, माइनस रूट थ्री है कॉमा ए, तो यहां पर कहीं आपको ये पॉइंट मिलता है minus root three a comma a. मैं जेड कोऑर्डिनेट नहीं ले रहा हूं, वो तो जीरो दे ही रखा है। देन इसके बाद जो है यहां पर जो कोऑर्डिनेट मुझे मिल रहा है वो यहां पर है कहीं, that is a comma a. यहां से यहां तक अगर मैं एक लाइन को कनेक्ट कर देता हूं एंड फिर क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे।
ठीक है, अब आप देखिए यहां से कि अगर आपको इस पॉइंट पे जाना है तो थोड़ा एंगल आपका ऐसा होना पड़ेगा। मैं लाइन से इसे कनेक्ट कर रहा हूं यहां पे एंड ये एंगल को भी कनेक्ट कर रहा हूं मैं। ये क्वेश्चन बहुत सिंपल हो जाता है अगर आप एंगल्स को यहां पर कैलकुलेट कर लेते। तो अगर मैं ये एंगल कैलकुलेट करना चाहता हूं तो सबसे पहले देखिएगा ये लेंथ ए है, ये लेंथ आपकी ए है, तो उसके अकॉर्डिंग टेन थीटा का फॉर्मूला लगाती 45 डिग्री पता चल जाता है आपको। अगर आप यहां पर देखते हैं लेंथ रूट थ्री है और ये है तो टेन थीटा रूट थ्री बनता है, तो आपको पता चल जाता है कि ये एंगल 60 डिग्री है। You are able to understand कि ये जो लाइन है ये total angle 60 degree plus 45 degree that is equals to 105 degree subtend कर रही है, यहां पर प्रोड्यूस कर रही है। एंड we know that अगर 360 डिग्री एंगल होता है, अ बेसिक सिंपल यूनिटरी मेथड, तो आंसर आना चाहिए था म्यू नॉट इंटू आई के बराबर। But it is given to me that the angle is 105 degree, तो मैं क्या कर सकता हूं, mu naught I into 105 divide by 360। अगर सिंप्लीफाई करने की कोशिश करूं, 15 से अगर मैं चेक कर रहा हूं तो 15 7 टाइम्स एंड 24 टाइम्स, तो यहां से आपका आंसर निकल के आ जाता है 7 mu naught I divide by 24। तो according to this you can see that option A is the correct answer for this problem. तो ये जो प्रॉब्लम थी बच्चों, इसका ऑप्शन जो है ए करेक्ट हो जाता है। मैं आपको बता देता हूं कि ये पूछा कहां से गया है। ये जो प्रॉब्लम है आपका क्लास ट्वेल्थ का प्रॉब्लम है, मूविंग चार्जेस एंड मैग्नेटिज्म। यहां पर जो है हम ये चैप्टर के अंदर पढ़ते हैं। मैं इस क्वेश्चन को जो है इजी तो नहीं, मॉडरेट कैटेगरी में जो है आप लोग के लिए बोलूंगा, बिकॉज थोड़ा सा यहां पर सोचना था कि किस तरह से स्ट्रक्चर लेंगे, उसके बाद ये प्रॉब्लम ऑटोमेटिकली अगर ये समझ गए तो ईजी हो जाता है। Let's move to the problem number third guys. Third problem देखते हैं कैसा था। अब ये देखना, ये थोड़ा एक अच्छा प्रॉब्लम था जहां पर इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का यूज किया है एंड प्लस इलेक्ट्रोस्टैटिक्स के साथ साथ एसएचएम के कुछ कॉन्सेप्ट्स मिला दिए हैं। बट आई होप ऐसे स्टैंडर्ड क्वेश्चंस आपने जरूर क्लास के अंदर करे होंगे, बिकॉज ये कुछ इंपॉर्टेंट और फेवरेट क्वेश्चंस होते हैं हम लोग के क्लास में। ठीक है, देखते हैं इसे कैसे करना है। Two beads each with charge Q and mass M. तो पहले जो है इसको समझ के जो है इसका एक डायग्राम बना लेते हैं, फिर देखेंगे कैसे करेंगे। तो हमें बोल रखा है यहाँ पर कि ऐसा सर्कुलर लूप है एक, यहां पर दो बीड्स हैं, तो let me draw the two beads. पहला बीड यहां है, पहला बीड यहां है। ये ऐसे क्यों बनाया अभी मैं क्वेश्चन को पढ़ के आपको समझाता हूं। Two beads each with charge Q and mass M are on a horizontal frictionless non conducting circular hoop of radius R. तो अगर दो बीड्स को आप जो है किसी सर्कुलर हुप पे डाल देंगे तो इनके बीच में इलेक्ट्रोस्टैटिक रिपल्शन लगेगा, उससे ये मैक्सिमम डिस्टेंस पे एक दूसरे से दूर जाना चाहेंगे। सो दैट इज वाई मैंने इन्हें डायगोनली अपोजिट पॉइंट्स पे यहाँ पे ड्रॉ किया है। अब इस हुप की जो रेडियस है मुझे बता रखी है that R is the radius of this hoop.
दोनों का जो चार्जेस है वो Q है एंड मास जो है यहाँ पर M है, ये हमें गिवन है। Let us see the next part. आगे बोला है that one of the beads is glued to the hoop, मतलब एक बीड जो है फिक्स्ड है यहाँ पर at some point while the other one performs small oscillations about its equilibrium position. Equilibrium position मैंने आपको बताया एक दूसरे से सबसे ज्यादा दूर जाने चाहेंगे because of electrostatic repulsion. Square of the angular frequency for the small oscillations is given by, we know that angular frequency is given as omega, उसका स्क्वायर जो है यहाँ पर पूछा है, एंड कुछ आगे भी लिखा है that epsilon naught is the permittivity of free space, हमें वो चीज पता है। अब देखो करना क्या होता है आपको, आपको इसको जो है अपनी इक्विलिब्रियम पोजीशन से छोटे से डिस्टेंस या स्मॉल एंगल के लिए डिस्प्लेस करना होता है और चेक करना होता है कि रिस्टोरिंग फोर्स क्या निकल के आ रहा है। चलिए चेक करते हैं। तो बड़ा अच्छा क्वेश्चन था यहाँ पर, ऐसा नहीं था कि बिल्कुल इजीली हो जाएगा, बट अगर आपने ये क्लास के अंदर कॉन्सेप्ट्स प्रैक्टिस करे होंगे तो ये क्वेश्चन इजी ही लगेगा आपको। यहां मैंने बोला कि भाई लेंथ ऑफ आर्क जिससे मैंने यहां पर डिस्प्लेस किया है वो एक्स है, एंड ये रेडियस, सॉरी रेडियस तो आर है इसे, ये एंगल जो है मैंने थीटा ले लिया बच्चों यहाँ पे। अगर ये एंगल थीटा होता है यहाँ पे तो अब मैं एक्सटेंड करता हूं इस लाइन को यहाँ पे, आपको पता है with the help of geometry कि अगर सेंटर पे थीटा एंगल सबटेंड कर रहा है तो यहां पर थीटा बाई टू करेगा, ठीक है। अब देखते हैं भाई इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स कैसा लग रहा है। इलेक्ट्रोस्टैटिक जो फोर्स है उसको जो है यहाँ पर डायरेक्शन में मार्क कर लेते हैं, that this is the direction of electrostatic force, यहां से यहां तक, sir this is electrostatic force, ठीक है। और ये आपका नॉर्मल है यहाँ पे, ठीक है। नॉर्मल से कितना एंगल बना रहा होगा, अगर ये एंगल बच्चों थीटा बाई टू है तो आप यहाँ पर जो है थोड़ा से एंगल्स को अगर ट्रेस, ट्रेस करेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि सर ये वाला एंगल भी हमारा जो है थीटा बाई टू निकल के आता है। होपफुली आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा कि मैंने क्या किया है। अब देखना भाई इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स का एक कंपोनेंट इधर F cos theta by two and एक कंपोनेंट इधर जो रीस्टोरिंग फोर्स प्रोड्यूस करेगा। तो आपको पता है कि यहां पर रीस्टोरिंग जो फोर्स लग रहा होगा that will be equal to F sine theta by two, ठीक है। इसी से हम लोग आगे बढ़ेंगे और देखते हैं कि किस तरह से सॉल्व कर सकते हैं यहाँ पर। अब सबसे पहले एफ की वैल्यू निकालते हैं यहाँ पर, रीस्टोरिंग फोर्स है इसलिए मैं नेगेटिव साइन यहाँ पे लगा दे रहा हूं, ठीक है। I hope ये लॉजिक सबको पता ही है। Then आगे देखिएगा यहाँ पर इसके अंदर जो है हम कह सकते हैं यहाँ पे that sir जो फोर्स लग रहा है electrostatic force that will be given as K Q one Q two by R square, तो उसी का इस्तेमाल करते हैं यहाँ पर that the force that is given to me is K Q one Q two by R square. R is the distance between them, तो ये जो है दोनों के चार्जेस क्यू है तो क्यू स्क्वायर ले लेते हैं यहाँ पर। अब बड़े ध्यान से देखना कि यार ये टोटल डिस्टेंस टू आर के बराबर है, ठीक है, तो इसका इधर वाला कंपोनेंट कितना होगा, ध्यान से देखना, टू आर का इधर वाला कंपोनेंट हो जाता है two R cos theta by two, and we need to do the square of this complete thing. अब आई होप आपको पता होगा स्मॉल एंगल अप्रोक्सीमेशंस के अंदर हम ये पढ़ते हैं कि अगर एंगल छोटा होता है तो कॉस थीटा वन बन जाता है और साइन थीटा थीटा बन जाता है, उसी का इस्तेमाल करते हैं। Sir the force will be equals to K Q square divide by, ठीक है, इसको जो है वन बना दो पूरा, फोर आर स्क्वायर। के की वैल्यू भी डाल देते हैं बच्चों, Q square divide by sixteen pi epsilon naught R square. Restoring force को इसी से आगे बढ़ते हैं, रीस्टोरिंग फोर्स को लिखेंगे हम यहाँ पर एम ए के बराबर। तो अगर रीस्टोरिंग फोर्स की वैल्यू हमें पता चल गई है sir, that is M A is equals to minus sign, data put करते हैं बच्चों यहाँ पर, Q square divide by sixteen pi epsilon naught R square, ठीक है। अब यहां पर पीछे साइन थीटा बाय टू लिखा है, स्मॉल एंगल्स के लिए साइन थीटा थीटा बनता है तो थीटा बाय टू यहां पर बन जाएगा। देखिए थीटा को कैसे लिख सकते हैं, थीटा को लिख सकते हैं length of arc divide by radius. So यहां पर लेंथ ऑफ आर्क को मैं अगर रेडियस से डिवाइड कर दूंगा तो मेरा रिजल्ट कितना आ रहा है देखिएगा, ये डेटा यहां पर पुट करता हूं तो इससे मेरा रिजल्ट बन रहा है M A is equals to minus Q square. अगर वहां पर एक्स आ जाता है तो नीचे ये मल्टीप्लाई होकर thirty two pi epsilon naught R cube बन जाता है। आई होप ये चीज याद होगी कि एक्सेलरेशन इज इक्वल्स टू यहां पर minus Q square X divide by thirty two pi epsilon naught M R cube ये आ जाता है। एंड हम एक इक्वेशन पढ़ चुके होते हैं दैट एस एच एम के अंदर acceleration is equals to minus omega square X अगर मैंने दिखा दिया तो ओमेगा स्क्वायर ये आगे वाला पार्ट ही बच्चों आपका ओमेगा स्क्वायर है। सो आई होप आपका answer Q square divide by thirty two pi epsilon naught M R cube होना चाहिए। तो देख लेते हैं ऐसा कुछ आंसर है क्या, Q square divide by thirty two pi epsilon naught R cube into M. So that is how I can say that B is the correct answer for this problem. ये बच्चों आप प्रिसाइजली बोल सकते हैं कि ये इलेवेंथ प्लस ट्वेल्थ का मिक्सचर था। ये इसका मेन कॉन्सेप्ट तो जो था एस एच एम का था, बट सब कॉन्सेप्ट ऑफ इलेक्ट्रोस्टैटिक्स को यहां पर यूज किया गया। ये क्वेश्चन हम जो है मॉडरेट कैटेगरी के अंदर जो है डाल सकते हैं, एस एच एम प्लस इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का एक अच्छा क्वेश्चन जहां बच्चों को थोड़ा सा सोचना पड़ता। आइए चौथे क्वेश्चन पे चलते हैं, फोर्थ क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पर किस तरह से करना है हमें। तो नेक्स्ट प्रॉब्लम आप लोग की स्क्रीन पे ये रही। ये मुझे तो जो है बड़ा आसान प्रॉब्लम लगा क्योंकि ऐसे प्रॉब्लम आप क्लास में जरूर करते हैं। तो class eleventh, a pure question of simple harmonic motion, I will categorize this question as easy question.
ठीक है, तो इजी क्वेश्चन था। पहले हम आपको जो है इसकी आंसर की बता देते हैं कि आंसर क्या आएगा इसका। तो इससे पहले वाले क्वेश्चन पे क्या मैंने आंसर पे टिक किया था आप लोग के लिए? जी हाँ, यहाँ पर जो है बी ऑप्शन पे मैंने टिक कर दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है फोर्थ क्वेश्चन, ये इसके बारे में बता देता हूं मैं आपको। इसका जो आंसर है that is the C option. समझते हैं प्रॉब्लम को, क्या बोला गया है। आपको एक फोर्स दिया गया है, block of mass 5 kg moves along the x direction subject to the force. एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज, फोर्स की वैल्यू बच्चों नेगेटिव में लिखी हुई है। यहां पर बोला गया है that minus twenty x plus ten. ठीक है, जब भी नेगेटिव से कुछ फोर्स लिखा हुआ हो और x की पावर 1 है तो हमें समझना चाहिए कि सर ये restoring force simple harmonic motion जैसा फॉर्म क्रिएट कर सकता है। तो आपने बोला कि सर माइनस ट्वेंटी को कॉमन ले लेते हैं, x माइनस हाफ यहां पर बन जाता है। This equation is very similar to F is equals to minus k x minus x naught. What is the meaning of this x naught? आपका जो मीन पोजीशन है अब वो x is equals to 0 नहीं है, किसी x naught position से जो है SHM चालू हो रहा है। तो मैं कह सकता हूं यहां पर कि सर ये मीन पोजीशन है x naught, ठीक है, ये यहां पर एक्सट्रीम पे जाएगा, तो दो एक्सट्रीम पोजीशंस हैं। आगे समझने की कोशिश करते हैं प्रॉब्लम को, that with the value of x in meters at t is equals to 0 it is at rest. Again एक इंपॉर्टेंट बात छुपी हुई है, अगर t is equals to 0 पे ऑब्जेक्ट रेस्ट पे है तो ये तभी पॉसिबल है जब वो एक्सट्रीम से अपनी जर्नी को स्टार्ट कर रहा हो। तो ये जो है रेस्ट पे है t is equals to 0 पे, मतलब एक्सट्रीम से जर्नी स्टार्ट कर रहा है। At position x equals to 1, मैंने राइट में बनाया, उसका भी एक लॉजिक है कि इसने कह रखा है कि x is equals to 1, मुझे पता है that x not की वैल्यू जो है यहाँ से हाफ दिखाई दे रही है, तो हाफ इसका मीन पोजीशन है, राइट पार्ट में है, इसलिए मैंने बना दिया। Position and momentum of the block at t is equals to pi by 4 second. तो इस टाइम पे पोजीशन बतानी है एंड मोमेंटम बताना है, ठीक है। अब आप क्या करें, सबसे पहले इसका टाइम पीरियड निकाल लीजिए। टाइम पीरियड क्या होगा इसका, 2 pi under root m by k, 2 pi, बच्चों मास की वैल्यू 5 है एंड जो के की वैल्यू आपके सामने लिखी है वो 20 है, इससे आपका टाइम पीरियड पाई निकल के आ जाता है। एंड आपको साफ साफ दिख जाता है कि 1/4 ऑफ द टाइम पीरियड पे कहानी पूछी है। Pi is the total time, 1/4 of the time period पे ये जो ऑब्जेक्ट है वो यहां पर आ चुका होगा और अपनी मेन पोजीशन से ऐसे पास हो रहा होगा। तो आपको पता चल गया कि सर इसकी पोजीशन जो है 0.5 होगी, तो इसके बेसिस पे जो है option A and option D जो है रॉन्ग हो जाता है। 0.5, 0.5 दिखाई दे रही है। अब देखो आगे वाला पार्ट तो सॉल्व करने की जरूरत ही नहीं है, ऑप्शन बहुत ईजी है। 0 के जी मीटर पर सेकंड का मतलब है कि सर वो रेस्ट पे मोमेंटम नहीं होगा, 0 कैसे पॉसिबल है यार, आपको पता है यहाँ पर मैक्सिमम वेलोसिटी होती है, तो आप डायरेक्ट ऑप्शन सी टिक कर सकते थे, but let us understand value कैसे निकल के आई। आप बोलोगे sir momentum is mass into velocity and velocity max होगी इस पोजीशन पे, मैक्सिमम वेलोसिटी दी जाती है ओमेगा इंटू ए के बराबर, ठीक है। मास 5 है, ओमेगा की वैल्यू जो है कितनी निकल के आई भाई, यही तो ओमेगा होता है, आपको पता है sir that omega is equals to root of K by M, denominator में ओमेगा होता है, तो अगर मैं देख रहा हूं root of K by M उल्टा करके देखोगे तो ये आपको 2 दिखाई दे जाएगा, ठीक है। तो 2, एम्पलीट्यूड की वैल्यू हाफ, तो आपका आंसर 5 यहां से निकल के आता है। बट इतना सा कॉमन सेंस होना चाहिए। खैर इन्होंने यहाँ पर जो है ऐसा ऑप्शन बनाया नहीं, ठीक है, पर अगर आपको यहाँ पर प्लस फाइव और माइनस फाइव का ऑप्शन बना देते पॉइंट फाइव के साथ तो कंफ्यूजन हो सकता था, बट हमें मालूम है नेगेटिव एक्स डायरेक्शन में ऑब्जेक्ट जा रहा है। So that is how I can say that C is the correct answer for this option.